तो चलिए इस वीडियो में देखेंगे 7 कलास का मैचा ना तो कुछ दिनों से वीडियो नहीं दे पाया थे 7 कलास का 6 कलास का भी नहीं दे पाया है तो आज दोनों कलास का सूचे हैं एक-एक वीडियो दे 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 कमेंट भी आप लोग नहीं करते हैं कि आगे किया गए थे उधर थड़ा सा एट नाइन में बीजी थे हैं एट नाइन पढ़ाने में तो कमेंट करते रहे हैं तो मिलता रहेगा वीडियो है अब लगता है कोई देखें रहा है तो फिर कहा है को इसलिए रूख जाते हैं तो चलिए देखेंगा आज 22.2 इससे पहले 22.1 दे यहां पर हमको पढ़ना है माध्य परिसर दो चीज पढ़ना है माध्य और परिसर तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन में ही माध्य और परिसर का फर्मूला ही पुछा है तो चलिए उससी क्वेश्चन में ही समझ लेते हैं अलग से समझने के ज़रूत नहीं है क्वेश्चन तो देखें परिशर इसमें data handling परण रहे है data handling यानि कि बहुत सारा data दिया हुँ रहेगा जैसे कुछ data दिया हुआ है numbers वाला data 2,4,5,7,6,9 इस तरह से कुछ data दिया हुआ है ठेक है तो इस data में अगर हम परिशर इसका निकालना चाहा है परिशर तो परिशर किसको कहते हैं तो हाइस्ट वेल्यू रहेगा हाइस्ट वेल्यू को सबसे लोएस्ट वेल्यू से माइनस कर देते हैं तो उसे को परिशर कहते हैं तो उसे को परिशर कहते हैं इंगलिस में range करते हैं यानि हाइस्ट वेल्यू माइनस लोएस्ट वेल्यू माइनस किया तो जो वेल्यू आया उस यहाँ पर है तो खाली अस्तान का भराएगा माइनस निउन्तम है ना निउन्तम अधिकतम माइनस निउन्तम यानि बढ़का माइनस छोटका सधारन सब्दों में ठीक है सबसे बढ़का माइनस सबसे छोटका तो आजाएगा परिशन आए वास में ती फर्मले याद रखेगा अधिक्तम माइनस नियुन तर्म ठेक है तो यह बहर ना था दूसरा में माध्य पढ़ना है माध्य तो दूसरा में माध्य जिसको मीन कहते है इंगलीश में ठेक है मीन तो दूसरा में यही पोस्चन में भी है माध्य बराबर लिखा लें उपर में प्रेक्षनों का योगफल लिखा हुआ है और बटा लगा नीचे क्या भराएगा वो बटा करना है तो देखें माध्य परीषर से समझ भाएगे सबसे बढ़का को सबसे चटका से घटा देंगे परीषर निकल दाएगा और माध्य क्या है मीन क्या है तो देखें जितना भी प्रेक्षन दिया है याँ डेटा जो दिया हो रहाएगा वो सब डेटा को जोड देंगे और जितना है जोएगो संख्या है उससे नीचे भाग देंगे तो वो जो value आएगा उसको माध्य कहते हैं जिसे आवसत भी कहते है आवसत भी ऐसे ही निकलता है जैसे इसका आवसत निकालना है तो का करते हैं इसको जोड़ देते हैं इस सबको और काई गो है एक दू तीन चार पंच चार पाँछ वो तो छवस यानि जो भी डेटा दिया हो रहा है उसका उसका योग प्रिकषण के संख्याय , तो यही दो चीज इस exercise में देखना है underground , पहला question में ये था clearly है दूसरा question में आता है तो देखे, इसमें कुछ-कुछ होगी गल्प दिया हुआ है, option उसमें सही बताना कौन है, जैसे दूसरा का पहला उनमर में है 14, 6, 12, 17, 10, 21, 4, 3 का परिसर इसका परिसर, option दिया हुआ है तो option को छड़िए, यहां समझें परिसर क्या है तो परिसर निकालगी, परिसर तो समझें आगे क्या बढ़का, माइनस, चोटका तो फर्मूला एक बार लिखना चाहे तो लिख लिजेगा अधिकताब माइनस नहीं उन्तव, लेकिन इसमें बनावानता है टीक लगाना है, तो उसमें कहा है बनाते रहेंगे खाले अंसर लाइए, कितना आएगा सबसे बढ़का माइनस, सबसे छोटका सबसे बढ़ देखे कून, 14, 16, 12, 17, 20 21 लग रहा सबसे बढ़, हाँ 21, 21 माइनस सबसे छोटका सबसे छोटका, सबसे छोटका, तीन दिख रहा है, तीन 21 में तीन घटा यह है अगला है परथम पांच, परथम पांच, पूर्ण संख्याओं का अंख गनीतिय माध्य, अंख गनीतिय माध्य है किसका माध्य है बल रहा है परथम पांच, पूर्ण संख्या परथम परथम पांच, पूर्ण संख्या तो परथम पांच, पूर्ण संख्या तो इसमाँ पूर्ण संख्या आगया पूर्ण संख्या जानवेन ने की जेगा का चीज को कहते है बनाए है कि तो पुर्न संख्यको काते हैं दील का एक एक पुर्ण संख्या Ö प्रकृतिक संख्या भोलता है जो गिंठी फिला होता है ने चुरह से कैसी जीश rituto Reform को अगाता है इसको पुर्ण संख्या खेंगे तो पुर्ण संख्या यानी 0 से छोटा से है ना, जीरो हाटा देंगे एक से स्टार्ट करेंगे तो नेचुरल नमेर, ठीक, मने प्रकृतिक संख्या, तो पुर्ण संख्या बोला, क्यों? क्यों प्रत्थम पांच, यानि सुरू का पांच को पूर्ण संख्या, तो कौन-कौन हो का? 0, 1, 2, 3, 4, चारे तक जायंका, है पांच को तो हो गिया, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब बोला इसका माध्य, माध्य, तो माध्य मतलों कहाता है परेक्छनों का योग बटा परेक्छनों की संख्या, यानि जो भी परेक्छन उसका जोड बटा उसका संख्या, इसका जोड लगा दीजेगा, जोड जोड दी तीसरा, तीसरा नमर में कुछ आंकड़ा दिया हुआ फिर से, 20, 25, 21, 19, 18, 19, 20, 25, 17, ये आंकड़ा दिया हुआ है, इसका परिशर ज्याद कीजिए, निमना आंकड़ों का परिशर ज्याद कीजिका दिया, तो फिर परिशर निकाले बहुत सारा, तो परिशर इसमें निकालना ह इसमें फर्मूला भी लिख ले चाहेगा, परिशर बराबर अधिक्तम सीमा माइनस नियुन्तम सीमा है, ना, परिशर बराबर, अधिक्तम सीमा माइनस नियुन्तम सीमा है, या निम्न सीमा, यानि बढ़का माइनस छुटका, साधार ना, बढ़का माइनस छुटका, बढ़का सबसे बढ़ पचीस 25 से बढ़ कोई ने 25 माईने सबसे छोटा देखे 20, 17, 18 17 17 छोटा कोई ने 25 में 17 घटे 7, 3, 5, 8 8 होगी अंसर कोई दिकत ने बढ़का छोटका घटा दीचेगे अगला कोश्चन में काक्छा सेबन के 10 विद्यार्थ दुवारा गनित में 20 में से प्राप्त अंक निम लिखित है 20 में से कुछ नंबर आया वो दियावज 20 नंबर का टेस्ट हुआ है एक्जाम होगा सत्वा कलास में, हाफिलों का कलास का गनित गनित का टेस्ट वॉया काह फूल माक्स कतमा का था फूल माक्स वीच वह न, वीच नंबर का उस्में से 10 गोवीदार थी भाग लिया उस टेस्ट में काहिए को 10 गोवीदार थी अब दसो NOTE यहां दिया हुआ एकठोगा आया 19 एकठोगा अठरव अइख्छो का 18, फिर एक का 17 एक का 12, फिर एक का 12 एक का 3 एक टीन, एक टो और 12 एक टो 10, एक टो 19 यू 10 गो टूज्टन देंके देंके 10 हुआ है, एक दू, तीन, चार, पानच चे, साथ, आघ, नो, दस 10 गो स्टूज्टन, 10 गों का नमबर दिया हुआ है किसका कितना कितना आया 20 में से ठीक आचा है तो पहला इसमें question कहा दिया उप्रुक्त आंकडों में अधिक्तम और नियूंतम अंक क्या है देखिए अधिक्तम अधिक्तम और नियूंतम अंक क्या है गोला नियूंतम अंक अधिक्तम और नियूंतम अंक क्या है पहला question में है तो अधिक्तम आंक, अधिक्तम आंक कितना है देखे तो, अधिक्तम यानि सबसे बेसी, सबसे ज्यादा, अधिक्तम आने सबसे ज्यादा कौन है, किसका सबसे ज्यादा, 19 है, 19, 20 में 20 किसी को ने आया, 19 दू जनको आया, तो कई जनको आया उसको ने पूछा, खली, सबसे नहें अधिकतामाँ और सबसे कम सबसे बगलोल पुम्साटि का नहें अगधाम कैसा शर्ण धुतित डियांस में टीन नम्मक्र कूरेट नियांस धुटांट शट्चक्षेषर ॑ incentive ड़्दब अधेक्तं माईनस नीऊंतम का अधेक्तं माईनस नीऊंतम, यानि अधेक्तं माईनस नीऊंतम, यानि अधेक्तं मि आठ चाटा गिया है, पहले近 20 यानी नेरा जेरो नाे छाड होता है यह दिया हुआ उसके बाद मतब बढ़ते करम है ना कम बढ़ते करम वह में भेंगे यानि सब से छट सर्ड से लगते कर्म लिखे सब से चोटा देखे सब से चोट कोई सब सेच ओ शोटा एक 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 उसके बाद दक्ती करते जाएंगे कुन कुन इखांगे उशके बाद दू लिखेंगे तु inability तो गरमे कर देख और नाय तो दो है अब तीन೸ीं तुट गरमUI का है व 3 एत बहाँ दढ़ेा ?9 ,3 नाये 4 होगा 4 पांच देखल पांच 1 पांच 3 पांच 4 पांच और तो 50 चाव पांच 5 क्या बाद 6 66 6 दखिए 10 यां देखरा řे ठेश्ग यहरा चे यांच ये इंट या जे दखिए यहांए है उसके पाँबस सा्थ सॉत्किए यह देखिए साथ शाथ सास्ट यहां साथ और आट साम नहीं हो और नाओ तो लिखा गया और नहीं हो और है खाए CHRIS लार यह कंवेन लिए बार सब है कि नहीं एक दो तीन चार पांच स्थे, गक्रम में गणताए हैría अरोई के reps गुक्षिन के और झाला है, खेक्रम में दकlyता है र३हाना बादते का हा स्थे抖ो परक्रम में लिकता है तो स्थे स्थे पहले है परिशर निकालने में अब आसानी हो जाएगा काहता परिशर माने बढ़का माइनस छोटका सबसे बढ़का अदल सबसे लास्ट में है फर्मूला लिखना चे लिख लीजिएगा अधिकतम माइनस निद्व तो अधिकतम नाव माइनस एक आठ हुए अज़र ठीक दूसरा दू प्लस दू प्लस दू प्लस तीन प्लस चार प्लस चार प्लस चार प्लस प्लस पांच प्लस पांच प्लस पांच प्लस पांच प्लस पांच को पांच है पांच प्लस छाओ प्लस छाओ प्लस छाओ प्लस छाओ प्लस साथ प्लस साथ प्लस आठ प्लस नौ इतना इतना जोड बटा काई गोई है टोटर 20 टेक जोड़ी किधर से जोड़ने ठेक होगा इधर जोड़ी 9 or 7 9 or 8 9 or 7 7 or 7 24 24 and 7 31 31 or 6 37 37 or 6 43 43 or 6 49 59 or 6 55 55 और 5, 60, 65, 65, 75, 80, 84, 84, 84, 84, 84, 84, 92, 92, 93, 95, 95, 99, 99, 100, बड़ा बढ़ी आया, ये 100 है न पूरा पुरी, और नीचे है 20, काट दीजे, जीरो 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 एक ठोकट गया, फिर दो पचे, 10, माने इसका माध है आया, 5, कोई बात ने, बन जाएगा कोई दिकत ने, चलिए, और एकाल कोशन देख रहते हैं, परथम 5 लगातार प्रकृतिक संख्याओं का अंक गनिती माध है, देखें परथम, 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 प्रक प्रकृतिक संख्याओं का संख्या, प्रकृतिक संख्या, प्रकृतिक संख्याओं का माध्य निकाना है, ठीक है, प्रथम 5 प्रकृतिक संख्याओं प्रकृतिक संख्याओं क्या होता है, जानना पड़ेगा अभी बताएं तो स्वारदरबाले, प्रकृतिक संख्या, ऐसे स गींति वलार नंबर कौही प्रकृत संख्या या नेट्यूल संग्या है तो प्रथम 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 मानेर सुरू का पांचम्ला को कि प्रकृत हैं तो एक पुलस दो पुलस तीन पुलस चार पुलस 5 बटा 5 तो जोड़ी 5 आन्नाव तिन बारह तेरे चोवद एक पंदरह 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 5 या निमें 5 ये पंदरह कर लिजेक जल्दी से गनगना कर दे रहां डाल hockey ऑगा होगा परत्थम निखले यानि शुरू का पांच को इसी तरह यान परत्थम पांच यानि शुरू का पांच को सम प्रकृत संख्या है ना पाँच फूआएगा है पाँच लामाच पाँच लिहां अधृ निक लिए पटाक सरह निकालते हैं दो पूलस चार प्लस 6 पूलस आठ पलस दस पाँच गगए Essay पांच नीचे जोड़ देंगा है दास आठा ठारा अरशाओ चार चोगा चोबिस चारा ठारा ठारा सुन्देश तीस तीस आया बटा पांच पांच छक तीस छे हो गया अंसर ठीक पांच अभाज संख्या अभाज संख्या अभाज संख्या अभाज संख्या माध ही निकालना है लेकिन कैसा संख्या है पराथम पांच अभाज संख्या अभाज संख्या किसको गाते है जो किसी के पहाड़ा में नहीं आता है जिसका गुनान खंड सिर्फ दो ही होता है एक तो तो आपने आप खुद का पहड़ाम आता है और एक का पहड़ाम है तो इसका गुणन खंड रहा है एक खुद अपने आप और एक ठो एक तब उसको आभाज संग्या कहें है जैसे दो दो किसके पहड़ाम आता है तो दो एक में आता है और दो खुद का पहड़ाम है तो आभा याद रखेंगा जो जिसका दुम को गुनंखन होना हुपने और अपने आप भ गुनंखन नहीं है इसका गुनंखन एक वह रहा हुआ है सबस्क्राइब तो दो गुननख़न नहीं एक एक हैं इसलिए यह भाज संख्यान नहीं है तो भाज भी नहीं भाज्य नहीं बाज्य का भुता है जब दो अधीक के पहाणाम आता है दो से और धीक जिसका गुनन खंड है तो भाजे संख्या यानि एक और अपने आप में तो आएगा ही उसके साथ कुछ दूसरा पहणा भी आवे तब उसको भाजे कहते है जैसे चार चार एक और चार में तो आता ही है यह एक और खुद का पहणा में आबे करेगा लेकिन दो म साथ होँच गो आपाजी संख्या मलात काहां जो टा ख से नाइक तो ही नइ यह भाज संख्या जीन दो है उसके बाद 3 3 भी नही आता है किसी किरे दूसरा तीन चार आता है चोड़ जी, 5, 6 आता है, छोड़ जी, 7, कई गुए, 4 गुए, 8, 9, 9, आता है, 3 का पाड़ा, 10, आता है, 11 ने आता है, किसी ने तकार, ती होगे 5 हो अब इका माध है निकालना है माध हमाने का वह जोड दीजिए अगर से भाग देजिए माध पराबर 2 पलस 3 पलस 5 पलस 7 पलस 11 बटा 5 वह तो 5 तो 2 अर्थिम 5 5 10 10 17 17 17 18 18 18 18 18 बटा 5 अंसर ठेका जोड कर लीजिए कोई दीकत नहीं तो समझे लिए 9 नॉमर में आए पांच के पराथम छे गुनज देखें पांच के पराथम छे गुनज पांच के पराथम छे गुनज का माध है आना अंक गाने ती माध यानि माध है निकालना है पांच के पराथम छे गुनज अब इस कोण जानज यह खाली पांच को नंबर लिखना है तो माध यह तो जान 5 पहाडा पहाडा पान्च का पहाडा काहई पहाड सी श्ब्धू पहाडront के सब्सक्छा कर सफुरवा या यहानों, शुरुवे से ऊंद्गी और पॉच गुगा फीर पांध्य निकाल ना या माध्य मतलब का जोड़के बाटा काई गो है छो ठीक है जोड़के छो लिख दीजे नीचे डिवाइट छो तो जोड़के अगा नहीं किसे तोड़े 0, 5, 5, 5, 10 5, 15, 15, 15 को 5, 16 1, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 बटा, 6, काटेगा, काटे, काटेगा 2 से कतेगा, 2, 3, 6 2, 2, 5, 10 आएं 2 से कतेगा, 3, 2, 6 3, 9, 1, यह 3, 5, 15, तो 35 बटा, 2, answer, ठीक है भाग दना चाहे तो point में आला सकते है अब थोड़ा सा टेबल बनाया हुआ है और सथ उसथ वीडियो में तब तक के लिए इस तरह हमार सब बने रहे हैं वीडियो थोड़ लाइक कर रहे हैं मिल्दने रहे हैं